ओम शान्ती, आज है 17 जन्वरी 2022 के इश्वरिय महवाक्य, पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पोइंट्स, बाबा ने कहा, तुम्हें सबको बताना है कि वेश्व में स्वर्ग की सापना करने वाला वेश्व का मालिक शुबाबा है, वही भारत की बिगडी को बनाते हैं, सेक उसे हीरे जैसा बना रहे हैं, बच्चे जानते हैं, गालियां तो खाना ही है, भारत में देवताएं भी गाली खाते आए हैं, लेकिन तुम बच्चों में जो विशाल बुद्धी हैं, उनको बहुत खुशी रहेगी, विशाल बुद्धी उन्हें कहेंगे, जो पहले स्वि तो पवित्र रहने की मेहनत करनी पड़े फिर कहा तुम हो शिवश्यक्ति सेना पहले स्वियम बाप से अविनाशी ग्छानरत्नों की जोली भड़ते फिर भारत की जोली भड़ते हो अब यह भारत बहुत सहुकार हो जाएगा संगम है ही कल्यान कारी क्योंकि संगम यूग पर ही दुनिया बदलती है जो बच्चे अभी जोली भरते हैं राजे भागे भी वही लेंगे इसमें मूझना नहीं चाहिए आगे कहा बाप देखो कितना मीठा है वे तुमको भी इतना मीठा बना रहे हैं तो उनको याद करना चाहिए न याद से ही विकर्म विनाश होंगे और तुम बाप के पास चले आएंगे और लास्ट में बाबा ने कहा जैसे शुरू में तुमको साक्षत कार हुए ऐसे पिछाडी के समय भी होंगे उधर हाहकार होगा और यहां तुम बड़े खुशी में रहेंगे जब जास्ती हंगा में होंगे तो बच्चे मधुबन में आकर इकठे होंगे लेकिन सभी तो यहां नहीं आएंगे जो सपूत बच्चे बाबा के मददगार होंगे वही आएंगे और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से मुरली का सार, मीठे बच्चे प्यार से मुरली सुनो और सुनाओ ज्यान रत्नों से अपनी जोली भरपूर करो तब भविश्य में राज्य अधिकारी बनेंगे प्रश्न श्यू बाबा को भोलनाथ क्यों कहा गया है उत्तर क्योंकि श्यू बाबा सब बच्चों की बिगडी को एक सेकंड में बना देते हैं कहते भी हैं राजा जनक को सेकंड में जीवन मुक्ती मिली तो एक जनक की बात नहीं तुम सब को बाप एक सेकेंड में जीवन मुक्ती दे देते हैं। भारत की बिगडी को बना देते हैं। दुखी बच्चों को सदा के लिए सुखी बना देते हैं। इसलिए उन्हें सब भोला नात कहकर याद करते हैं। शंकर को भोला नात नहीं कहेंगे। गीत भोले नात से निराला कोई और नहीं। बिगडी को बनाने वाले से निराला कोई और नहीं। ओम शांती। भोला नात बाप का बच्चों प्रती पहले पहले डारेक्शन है कि भोला नात की याद में रहो। मनुष्य को भोला नहीं कहा जाता। भोला नात शियो बाबा को ही कहेंगे। शंकर को भी भोलानात नहीं कह सकते। जो बिगडी को बनाने अर्थात दुखी को सुखी बनाने वाला है उसको ही भोलानात कहा जाता है। बिगडी भी भारत वासियों की है तो भारत की बिगडी को बनाने वाला भी जरूर भारत में ही आएगा ना। बिगडी को बनाने की युक्ती सेकेंड में बतलाते हैं। जनक को भी युक्ती दे थी। बिगडी भी कोई एक की नहीं बनती। अगर जनक की बिगडी बनाई और उसने जीवन मुक्ती पाई तो जिरूर राजधानी होगी। उनके साथ बहुतों को जीवन मुक्ती मिली होग भारत वसी यह भी समझ से हैं कि भारत जीवन मुक्त था जीवन मुक्त कहा जाता है स्वर्ग को जीवन बंद कहा जाता है नर्ग को यह है राज योग राज योग से ही राजाई की सापना होती है एक जनक की बात नहीं भगवान ने राजयोग सिखाया तो राजाई भी दी है बरोबर देखते हैं सत्यूग के लक्ष्मि नारण ने राजाई कैसे पाई अभी तो है कलियूग प्रजा का प्रजा पर राज्य स्थापन हो चुका है यह है पंचाहिती राज्य इसके बाद है सत्यूग तुम जानते हो लक्ष्मि नारण ने आगे जनम में ऐसा कर्तव्वे किया है तब सुरेवन्षी राजाई पाई है फिर है चंद्रवन्षी वे तो राज्य की ट्रांसफर होती है तुम जानते हो गीता है सर्वत्तम धर्म शास्र जिससे तीन धर्म स्थापन होते हैं और हर एक धर्म का शास्र एक ही होता है संगम का भी एक ही शास्र है महीमा भी गीता की ही है जिससे सबको सदगती होती है तो सदगती करने वाला एक ही है गीता में बरोबर रुद्र ग्यान यग्य का भी वर्णन है जिससे इस पुराने नर्क का विनाश होता है और स्वर्ग की सापना भी होती है इसमें मूझने की तो बात ही नहीं, बाबा ने समझाया है, पहले पहले बाप का परीचे देना है कि विश्व में स्वर्ग की सापना करने वला विश्व का मालिक ठेहरा, वे है सबका बाप, फिर यह लक्षमी नारण है विश्व के मालिक, उन्हों को जरूर शुबाबन राज्य दिया होगा अभी तो कलियुग है भारत कोड़ी जैसा है कर्ज बढ़ता जा रहा है इसलिए सोना लेने का प्रबंद करते रहते है भारत फिर हीरे जैसा कैसे बनेगा लक्ष्मी नारेन को स्वर्ग की राजाई मिली है न यह भी तुम बच्चे जानते हो गालियां तो खाना ही है भारत में देवताईं भी गाली खाते आए है और देश वाले तो बहुत महिमा करते है वे जानते हैं कि यह प्राचीन भारत के मालिक थे अभी तुम बच्चे प्रेक्टिकल देख रहे हो तुम बच्चों में जो विशाल बुद्धी है उन्हों को ही खुशी होगी विशाल बुद्धी वह है जो धारण कर और फिर दूसरों को कराते हैं ऐसे मत समझो वहां सत्संगु आदी में तो पांच दस हजार लोग रोज जाते हैं यहां तो इतने आते नहीं है भक्ति तो विश्धी को जरूर पाती रहेगी उनसे यह कलम लगता रहेगा जिनोंने कल्प पहले समझा है वही इन बातों को समझ सकते हैं लोग तो कथा सुनाते हैं और सुनने वाले सुनकर घर चले गए बस यहां तो कितने मेहनत करनी पड़ती है पवित्रता पर कितने हंगामे होते हैं गवर्मेंट भी कुछ नहीं कर सकती यह पांडव गवर्मेंट तो गुप्त है अंडरग्राउंड सेना एक नाम है तुम शक्ती सेना गुप्त हो तुमको कोई समझ न सके तुम हो नौन वाइलेंस शक्ती सेना इसका अर्थ कोई समझ न सके गीता की अक्षर का भी अर्थ समझ न सके बाप खुद बोलते हैं यह knowledge प्राय लोप हो जाती है, लक्ष्मी नारेण में भी यह ग्यान नहीं रहता, मैं जो यह ग्यान सुना कर राजधानी सापन करता हूं, वे कोई की बुद्धी में नहीं है, यह बाबा भी गीता अधी पढ़ते थे, प्रन्तु यह बातें थोड़े ही बुद्धी में थी, पढ़ते थे, उन गीता पाटशालाओं में विग्न की बात नहीं रहती, यहां तो तुम ब्रह्मा कुमार कुमारी बनते हो, यह अक्षर तो गीता में भी नहीं है, यह भी समझ की बात है, प्रजा पिता ब्रह्मा के बच्चे, ब्रह्मा कुमार कुमारी तो हर एक मनुष्य ना कि सिर्फ भारत वासी, प्रंतु सारी सृष्टी के मनुष्य सब हैं, सभी प्रजापिता ब्रह्मा को एडन कहते हैं, जानते हैं, वह मनुष्य सृष्टी का पहला है, हिमिनिटी स्थापन करने वाला है, ऐसने की सृष्टी होती ही नहीं है फिर ब्रह्मा पैदा हुआ उनके मुख से मनुष्य रचे जाते हैं नहीं अगर कोई भी मनुष्य ना हो तो फिर मुख वन्शावली भी पैदा हो न सके ना ब्रह्मा मुख वन्शावली ना ब्रह्मा कुख बन्शावली हो सके सुरिष्टी तो सारी है उनकी कलम लगाई जाती है यह नई नई बातें समझने की है किसकी बुद्धी में बैठने में टाइम लगता है कोई तो एक मास में भी खड़े हो जाते हैं जैसे देखो बैंगलोर के अंगना बच्चे को कितना नशा चड़ा हुआ था जो हमारे पास बीस वर्ष वाले को भी नशा नहीं है खुशी में डांस करता था भगवान मिल गया खुशी की बात है न भगवान आकर रक्षा करते हैं माया से फिर स्वर्ग की राजाई स्थापन करते हैं बाबा तो बहुत क्लियर समझाते हैं मैं इस साधारन तन दवारा फिर से तुम बच्चों को वही सहज राजियोग और सृष्टी चक्र के आदी मध्य अंत का ज्यान सिखलाता हूँ तुम कह सकते हो आओ तो हम आपको सत्यूग से लेकर कलियूग अंत तक की हिस्ट्री सुनाए कि अब फिर से कैसे सत्यूग आने वाला है जरूर सिखाने वाला भी होना चाहिए हमको सिखलाते हैं तब तो हम समझा सकते हैं ना बाकी तो जो गीता सुनाने वाले हैं, उनसे तो तुम लोगोंने बहुत सुना है, बहुत लेक्चर्स होते रहते हैं प्रण्तु वह इस धर्म के ना होने कारण इस सरफ खिचते नहीं है जब तुम्हारा प्रभाव निकलेगा फिर वृधी होगी, धीरे धीरे वृधी होती रहेगी। ये तो जानते हैं भारत कितना कंगाल है। मनुष्य भूख बहुत मरते हैं, दुखी होते हैं। भगवान की भक्ती करते हैं कि आकर दुख से छुडाओ। तुम बच्चे जान जानते हो सुखी सृष्टी कब होती है। यहां तुम बच्चों की जोली भर रही है इन अविनाशी ज्यान रतनों से, आगे तो सब सुनते सुनाते थे, प्रन्तु उसमें जोली भरने का प्रशन नहीं। जोली अभी सिर्फ तुम्हारी भर रही है। और जो टेप ज़ोली भर रहे हैं तुम हो शिवशक्ति से ना भारत की जोली भरने वाले। भारत बहुत सहुकार हो जाएगा। परन्तु जो जोली भरते हैं राज्येतु सिर्फ वही करेंगे ना। भारत सोने की चिडिया थीफिर बन जाएगी सभी सुखी होंगे। प्रंतु भारत में कितने करोड है इतने सब तो वहां नहीं होंगे जो जोली भड़ते हैं राज्ये भाग्ये तो वही लेंगे इसमें मुझने की बात ही नहीं की कैसे होंगे अरे इन लक्ष्मी नारेण को देखो न यह सत्यूग के मालिक है न स्वर्ग का रचाईता है श्यू बाबा और यह लक्ष्मी नारेण सत्यूग के मालिक है जरूर आगे जनम में पुरुशार्द किया है आगे वाला जनम अड़तात पहले वाला जनम होगा संगम पर संगम कल्यान कारी है न क्योंकि संगम युग पर ही दुनिया बदलती है तो जरूर कल्युग और सत्युग के बीच में ग्यान दिया होगा सो अब फिर से दे रहे हैं फिर कोई कहे कि निराकार परमात्म कैसे आकर राजियोग सिखलाएंगे तो तुम त्री मूर्ती दिखाओ ब्रह्मा दवारा सापना तो जो सापना करेंगे वही पालना भी करेंगे जैसे क्राइस्ट ने सापना की फिर पालना के लिए पोप भी जरूर उनको बनना पड़े वापिस तो कोई जाने सके पालना जरूर करनी है उनर जनम लेना ही है नहीं तो स्रिष्टी बढ़े कैसे जबकि सत्यूग त्रेता में पहले देवताओं का राज्य था तो सबसे जास्ती आदम शुमारी जरूर इनों की होनी चाहिए फिर क्रिश्चन्स की जास्ती क्यों है फिर लाखों वर्ष की भी कोई बात नहीं है यह सब बाते समझेंगे वही जो अपने घर आने के होंगे औरों को तीर लगेगा नहीं यह ज्यान का तीर है ना बाबा कहते हैं भले किसको भी ले आओ तो ज्यान बान लगाएं होगा ब्रह्मन कुल का तो तीर लगेगा शास्त्रों में दिखाते हैं लडाई में यादव कौरों मारे गए पांडव पांच थे फिर हिमाले पर जाकर गल मरे अब ऐसे तो हो नहीं सकता गाया भी जाता है जीव घाती महापापी आत्मा का कभी घात नहीं होता है आत्मा खुद जाकर शरीर का घात अथुआ विनाश करती है अब पांडव जिनों को श्रिमत देने वाला परमात्मा था वे जाकर पाड़ों पर गल गए ये तो हो नहीं सकता अच्छा वे तो पांच पांडव थे बाकी और पांडव कहां गए सेना तो दिखाई नहीं है तुम जानते हो विनाश कैसे होगा तुम देखेंगे भी तुम बच्चों को साक्षातकार भी बहुत होंगे शुरों में तुमको बहुत साक्षातकार होते थे कभी लक्षमी को कभी नारैन को इन्वाइट करते थे कितने साक्षातकार होते थे फिर पिछाडी के टाइम पर जब हाहा कार होगा तब फिर तुमको साक्षातकार होंगे हंगामे होंगे तो तुम बच्चे आकर यहां इकठे होंगे इसलिए मधुबन में जास्ती मकान बनाते रहते हैं फिर तुम बच्चों को इन साक्षतकार से खुशी मिलाते रहेंगे परंतु मासी का घर नहीं है जो सब यहां आ जाए जो सपूत बच्चे बाबा के मददगार होंगे वही आएंगे अगर पांडवों के गलने की बात होती तो फिर मकान ही क्यों बनाते कोई भी बात में मूझते हो तो अनन्य बच्चों से पूछ सकते हो नहीं तो यह ब्रह्मा बाबा बैठा है यह नहीं बता सकता तो बड़ा बाबा श्यू बाबा बैठा है ये तो समझाया है कि अभी बहुत कुछ समझने का बाकी है सारे चक्र का राज बाबा समझाते रहते हैं कितनी पोइंट्स निकलती रहती है अजुन टाइम पड़ा है तो जरूर और भी समझाना होगा प्रन्तु पहले मूल बात यह जरूर लिखाना है एकदम बलड से लिखवाना है कि हमको निश्चे है कि बरोबर परम पिता परमात्मा पढ़ाते हैं ऐसे नहीं सिर्फ लिखने से ही बदल जाते हैं कहते हमने तो ऐसे ही लिख दिया जास्ती कोई से माथा नहीं मारना है बोलो भगवानू आज भगवान हम शिवबाबा को मानते हैं वो ग्यान का सागर सत्चित है उनको अपना शरीर तो है नहीं तो जरूर साधारनतन का आधार लेंगे न तो पहले पहले बाप कहते हैं मा में कम याद करो देहे के सब धर्म छोड़ मुझे याद करो तो विकर्म विनाश होंगे और मेरे पास चले आएंगे और चक्र को याद करने से तुम चक्रवर्ती राजा बनेंगे बाबा कितना मीठा है और बनाते भी देखो कितना मीठा है सत्यूग की निशानिया है वे फिर रिपीट जरूर होंगी कलियोग भी है अभी तुम राजयोग सीख रहे हो विनाश सामने खड़ा है और क्या सबूत देवें अच्छा मीठे मीठे सिकेल अधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते गुड मॉर्निंग धार्ना के लिमोख्य सार पहली पोइंट बाप समान बनना है भगवान आकर माया से हमारी रक्षा करते हैं इस खुशी में रहना है किसी भी बात में मूझना नहीं है सपूत बच्चा बन बाप का पूरा-पूरा मददगार बनना है वर्दान ब्रह्मा बाप के संसकारों को स्वयम में धार्न करने वाले स्वव परिवर्तक सोव विश्व परिवर्तक भवन ब्रह्मा बाप के संसकारों को स्वयम में धार्न करने वाले सोव परिवर्तक सोव विश्व परिवर्तक भवन जैसे ब्रह्मा बाप ने जो अपने संसकार बनाए वे सभी बच्चों को अंत समय में याद दिलाए निराकारी, निर्विकारी और निरहंकारी तो ये ब्रह्मा बाप के संसकार ही ब्रहमणों के संसकार नेचरल हो सदा इनी स्रेष्ट संसकारों को सामने रखो सारे दिन में हर कर्म के समय चेह करो कि तीनों ही संसकार इमर्ज रूप में है इने संस्कारों को धारण करने से स्वोपरिवर्तक स्वोविश्वपरिवर्तक बन जाएंगे। स्लोगन अव्यक्त स्थिती बनानी हैं तो चित्र देहे को ना देख चेतन्य और चरित्र को देखो। लव्यक्त स्थिती बनानी हैं तो चित्र को ना देख चेतन्य और चरित्र को देखो। लवलेन स्थिती का अनुभव करने के लिए आज का अभ्यास बाप का आप बच्चों से इतना प्यार हैं जो जीवन के सुख शान्ती की सब कामनाय पूर्ण कर देते हैं। बाप सुख ही नहीं देते लेकिन सुख के भंडार का मालिक बना देते हैं। साथ साथ स्रेष्ट भाग्य की लकीर खीचने का कलम भी देते हैं। जितना चाहे उतना भाग्य बना सकते हो। यही परमात्म प्यार है इसी प्यार में समाए रहो। अच्छा। और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ग्यानमोती। यह एक बहुत संसकारिता पूर्ण विडियो है। जरूर देखें कोई भी मिस ना करे।